Tejasvini वो तो एक परवाज़ है, पुरज़ोर एक आवाज़ है, खामोशियों की है ज़ुबान, चल दे तू चल दे कारवां, वो है जहाँ वो है जहाँ, लगती है जैसे आसमां, वो है यही वो रोशनी। Tejasvini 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 Tejasvini.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारे कार्यक्रम Tejasvini में। क्यों? ये एक ऐसा शब्द है जो अपने आप में पूरा सवाल है, अथाह गहराई है इसमें। इसी के जवाब में लोग अनजान राहों में अनजान तथ्यों को ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं, लेकिन ये राहें आसान नहीं होती, क्योंकि बहुत सारी दुश्वारियों, निंदाओं, असफलताओं से भरी होती है इन अनजान तथ्यों की राहें, यानी कोई अनजान खोज। लेकिन जब सफलता मिलती है तो भी वो व्यक्तिगत से ज्यादा देश, समाज और विश्व की भलाई, बेहतरी और समृद्धि को ही, उसी को बढ़ाती है आगे। हमारे आज के मेहमान भी एक ऐसी ही वैज्ञानिक हैं, महिला हैं, जो इसी अनजान तथ्य की खोज में निकल पड़ी और जब उन्होंने इसे खोज डाला तो उनको मिला शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार का सम्मान। हमारे साथ हैं डॉक्टर Mitali Mukerji. आप CSIR के Institute of Genomics and Integrative Biology में चीफ साइंटिस्ट हैं। विज्ञान अध्ययन का एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें शोध की अपार संभावनाएं हैं। इन्हीं संभावनाओं में स्वास्थ्य के राज ढूंढने में जुटी डॉक्टर Mitali Mukerji बनना तो चाहती थी डॉक्टर, लेकिन फिर रुख किया बैक्टीरियल मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स का। उनके प्रोफेसर श्री ब्रह्मचारी जी ने उनमें जीनोमिक्स को लेकर रुचि जगाई। उस समय इस क्षेत्र में कोई काम नहीं किया जा रहा था, लेकिन इस अभिनव क्षेत्र का जब डॉक्टर मुखर्जी ने रुख किया तो उनकी रुचि बढ़ती गई। उन्होंने न्यूरोडिजेनरेटिव विकारों के आनुवांशिक आधार का गूढ़ रहस्य हल करने के अलावा भारतीय आबादी पर एक अनूठी खोज ये की कि जाति और भाषाई विविधता वाली भारतीय आबादी अलग-अलग डीएनए पैटर्न से एकजुट है। उनके कार्यों में एक बड़ी उपलब्धता है कि उन्होंने आयुर्वेद के सिद्धांतों को आधुनिक मेडिसिन से जोड़कर आयुर्जीनोमिक्स नामक एक नया अध्ययन किया, जिससे जीनोमिक्स आधारित उपचार की राहें खुल सकती हैं। मेडिकल साइंसेस के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए उन्हें प्रतिष्ठित शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। अपना पूरा जीवन विज्ञान के जरिए मानवता की समस्याओं का हल ढूंढने के प्रति समर्पित करने वाली डॉक्टर Mitali Mukerji हैं हमारी आज की Tejasvini.
तो ये करते हैं डॉक्टर मुखर्जी से बातचीत शुरू। डॉक्टर मुखर्जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Tejasvini में।
मुझे भी अच्छा लग रहा है यहाँ के।
डॉक्टर मुखर्जी, आमतौर पर वैज्ञानिकों को देखकर एक धारणा बनी होती है कि भाई बहुत गंभीर लुक वाले कोई होंगे हमारे सामने, लेकिन आप तो बहुत ही सामान्य महिला हम लोगों की तरह ही हैं। ऐसे में ये ज़रूर सवाल दिमाग में आता है कि क्या आपकी विज्ञान में रुचि शुरू से ही थी और क्या आप शुरू से ही एक मेधावी छात्रा थी?
नहीं, मैं मेधावी छात्रा भी नहीं थी क्योंकि आ, आ, मैं स्कूल में कभी भी फर्स्ट या सेकंड नहीं आई हूँ। विद इन टेंथ आ जाती थी बट ऐसा नहीं था कि मुझे कोई इतना कॉम्पिटिटिव स्ट्रीक था कि मुझे टॉप ही करना है। इनफैक्ट मैंने कभी कोई स्कूल वूल में प्राइज़ वाइज मुझे शायद मिला नहीं है।
मतलब आपके इस जवाब से उन सब लोगों को बड़ा वो हुआ होगा कि चलिए मार्क्स नहीं अच्छे आते तो भी आप किसी भी उम्र पर जाकर, किसी भी पड़ाव पर जाकर साइंटिस्ट बन सकते हैं।
कर को, कोई भी कोई भी अगर किसी चीज़ में बहुत जब उसका इंटरेस्ट जग जाता है तो anybody can contribute in any area, that is what my feeling is and I am a prime example of that.
तो आप विज्ञान की तरफ, Right, तो आप विज्ञान की तरफ कैसे आए?
तो uh, मैं बहुत छोटे शहर में uh, बड़ी हुई हूँ, इलाहाबाद, छोटा ही शहर मान सकते हैं दिल्ली के कॉन्टेक्स्ट में।
दिल्ली मुंबई की तुलना में कह सकते हैं।
हाँ, और वहाँ पे उस उस समय एस्पिरेशंस यही होती थी पेरेंट्स को कि आप या तो डॉक्टर बने या इंजीनियर बने। उसके लिए हम बहुत सब एग्ज़ाम्स देते थे एंट्रेंस, और दो तीन साल मैंने अटेम्प्ट किया और साथ साथ बीएससी कर रही थी, पर कभी सफल नहीं होती थी, डॉक्टर नहीं बनी।
मतलब आप डॉक्टर नहीं बने तो हम कह सकते हैं, we can say कि डॉक्टर्स का लॉस लेकिन कंट्री का गेन, क्योंकि इतनी अच्छी साइंटिस्ट मिल गई हमें। जी।
तो फिर सब सबको चिंता होती है कि अब क्या करेंगे, जब डॉक्टर नहीं बने, इंजीनियर नहीं बने तो अब और क्या रह गया है। तो तीसरी मतलब उस समय ऑप्शन होती थी कि आप सिविल्स की तैयारी करो, मास्टर्स में घुस जाओ और स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर सिविल्स।
हम्म। पर आपने कभी सोचा कि आप सिविल सर्विसेज में जाना चाहती हैं?
मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा था, पर मुझे ये भी नहीं पता था कि मुझे और क्या करना है।
करना क्या है? हम्म।
एक चीज़ मैं बहुत करती थी, मैं उस समय गार्डनिंग बहुत करती थी, तो लोगों को लगा कि हॉर्टिकल्चर ही पढ़ लो। और उस समय उन छोटे शहरों में उतना कोई ऐसा मेंटरशिप या कोई गाइडेंस, आजकल जैसे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, डिजिटल मीडिया है, तो बहुत तरह की एक्सपोजर भी होती है कि इन दोनों चीज़ों के अलावा भी बहुत कुछ होता है। तो उस समय तो ऐसा कुछ होता नहीं था, पर किसी ने बोला कि अगर तुमको यही करना है तो इसको फॉर्मल वे में कर सकते हो, तो इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट है, वहाँ पे जाके हॉर्टिकल्चर करो। सो, उस समय फिर आ, किसी ने बोला वहाँ एंट्रेंस होती है, और हमारे कोई एक रिश्तेदार थी, उन्होंने बोला कि उनके कोई जानवर जानकार वहाँ पे हैं, तो उन्होंने मुझे गाइड किया और फिर मैंने वहाँ पे एग्ज़ाम एंट्रेंस दिया। और देने के बाद वहाँ पे जब मेरिट लिस्ट आया तो मेरा मुझे पता चला कि I got a position in the biotechnology department, plant biotechnology, जो कि उस समय बहुत अपकमिंग था।
okay.
So I took a decision कि चलो यही करते हैं। तो वहाँ पे आके सबसे पहली बार मुझे इंटरेस्ट आने लगा जो मैं कर रही थी। तो मुझे ऐसे लगा कि ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है और इत्तेफाक से मुझे बहुत अच्छे गाइड भी मिल गए डॉक्टर श्रीनिवासन, जिनके जिन्होंने मुझे काफ़ी काइंड ऑफ प्रोत्साहन दिया और काफ़ी रिसर्च क्या होता है वो मैंने उनसे सीखा।
यानी आपको वहाँ से रिसर्च या शोध की तरफ आपकी रुचि बन गई।
शोध की, हाँ हाँ।
लेकिन जीनोमिक्स जहाँ जिसमें आपने एक्सेल किया है, ये तो ऐसा क्षेत्र है जो शायद उस वक्त ज़्यादा विकसित भी नहीं था, तो फिर कैसे रुख किया?
उस समय था ही नहीं, मुझे भी जीनोमिक्स के बारे में कुछ नहीं पता था। तो एमएससी के बाद uh, मेरे गाइड ने बोला अब you should go to IISc because I had very good score for the first time in masters, I was a gold medalist और इससे पहले मुझे कभी भी कोई अवार्ड और कुछ भी नहीं मिला था। तो फिर उन्होंने बोला आईआईएससी जाओ, और मुझे उस समय पता भी नहीं था आईआईएससी क्या है, तो उनको भी काफ़ी हैरत हुई। पर मैंने मैंने फिर आईआईएससी को अटेम्प्ट किया और because मेरी मास्टर्स की पढ़ाई इतनी अच्छी थी कि I could actually clear the Indian Institute of Science entrance उस समय बेंगलुरु, उसको उस समय मक्का बोलते थे साइंस का माना जाता है,
बेंगलुरु आज भी मक्का माना जाता है क्योंकि बहुत से लीडिंग साइंटिस्ट इस ऑर्गेनाइजेशन से,
और काफ़ी कॉम्पिटिटिव होता था, पर मेरा वहाँ पे भी हो गया। तो फिर वहाँ पे जब मैंने रिसर्च किया तो मैंने जीनोमिक्स पे नहीं किया था, मैंने जेनेटिक्स पे किया था।
तो वो उसी की ब्रांच हुई, वही है।
उसी की ब्रांच, मतलब जीनोमिक्स मतलब तो पूरा दूसरी तरह से ही स्केल भी अलग होता है, पूरे पूरे सेल्स के अंदर जितनी सारी जीन्स होती है सबको एक साथ स्टडी किया जाता है।
अच्छा,
और मैंने बैक्टीरियल जेनेटिक्स किया था। बैक्टीरिया मतलब वो that's a very, आप सोचिए कि एकदम ह्यूमन से काफ़ी अलग है उसका
तो फिर बैक्टीरियल जीनोम से आप ह्यूमन जीनोम की तरफ कैसे आए?
कैसे, तो that is an interesting story. तो वहाँ पे भी मैं अपने गाइड की पहली स्टूडेंट थी। तो पीएचडी के बाद ऐसे माना जाता है कि आपको फॉरेन जाना चाहिए, पोस्ट डॉक करना चाहिए, पर मुझे ऐसा लगता था कि अगर मेरी पीएचडी एक अच्छे इंस्टीट्यूट से है तो क्यों ना मैं इंडिया में ट्राई करूँ कुछ करने का, उसके बाद सीखने का मौका मिलेगा या ज़रूरत होगी तो उस तरह की चीज़ मैं बाहर से सीख के आऊँगी।
आपका मतलब है डॉक्टर मुखर्जी कि आपको विदेश जाने का मौका मिला, लेकिन आपने कहा कि नहीं, मैं देश में रह के कुछ करना चाहूंगी।
हाँ हाँ, तो उस समय वो ज़्यादा होता नहीं था, हमारे बैच के जितने थे सब बाहर जा रहे थे और मेरे पीएचडी सुपरवाइज़र भी काफ़ी कंसर्न थे कि ये ये वाला decision is like a very tough decision to take, specially ninety seven की बात है जहाँ पे इंडिया में उस समय उतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नहीं।
ये ये क्षेत्र ज़्यादा विकसित भी नहीं था, जीनोम्स वाला।
ये क्षेत्र तो जेनेटिक्स, हाँ जीनोम वाला भी ज़्यादा नहीं था, पर इत्तेफाक से सो मैंने कुछ ट्राई किया जगह पे, पर मुझे कोई उतना आ, कोई मिला नहीं कि जो मुझे अपॉर्चुनिटी दे। सभी सोचते थे आईएससी से आपने पीएचडी किया है तो इंडिया में क्यों रहना चाहते थे, पर बहुत ही इत्तेफाक से उस समय प्रोफेसर ब्रह्मचारी जो मेरे मेंटर रह चुके हैं बहुत साल, वो वहाँ पे बायोफिज़िक्स में प्रोफेसर थे और वो दिल्ली मूव कर रहे थे एक जीनोमिक्स इंस्टीट्यूट खोलने के लिए।
अच्छा,
तो वो भी उस समय ढूंढ रहे थे कि कोई उनके साथ मतलब उनके एरिया में अगर काम करना चाहता है तो वो भी लोगों को ढूंढ रहे थे। और उस समय कुछ भी नहीं था तो दिल्ली में उन्होंने सी एस I R की इस इंस्टीट्यूट जिसका पहले नाम था सेंटर फॉर बायोकेमिकल टेक्नोलॉजी, वहाँ की डायरेक्टर पोजीशन ली। तो उन्होंने मेरे को पूछा कि आप इंडिया में रहना चाहते हो, क्यों रहना चाहते हो? तो मैंने बोला मैं इंडिया में कुछ करना चाहती हूँ। तो उन्होंने बोला ठीक है दिल्ली आ जाओ। फिर मैंने वहाँ से स्टार्ट किया, मैं आई यहाँ पे। फिर आ, मैं हमको पहली एक बड़ी प्रोजेक्ट वही लेके आए थे। उनको बहुत अच्छा विजन था कि उन्होंने सोचा कि इंडिया में जीनोमिक्स तो किसी ने किया नहीं है शुरू, और आ, पर जीनोम सीक्वेंस हो रहा था। तो इंडिया में बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी हैं जिसको जीनोम मिक्स करने से एड्रेस हो सकती थी, और आ, हमें तैयारी करनी चाहिए कि जब जीनोम सीक्वेंस मिलेगा तो उस समय हम क्या रिसर्च करेंगे।
मतलब यहाँ से आप जीनोमिक्स का रुख किया आपने।
हाँ।
आपको फिर शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किस खोज के लिए मिला था?
सो, हमने उस समय फिर जीनोमिक्स जब शुरू किया तो हमने सबसे पहले हमारा एक बड़ा रिसर्च शुरू हुआ था। हम एम्स के डॉक्टर्स के साथ जेनेटिक बेसिस ऑफ एक डिजीज़ की खोज कर रहे थे न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट के साथ, जिसको कहते हैं स्पाइनोसेरिबेलर एटैक्सिया। ये एक मूवमेंट काइंड ऑफ डिसऑर्डर है जो कि बहुत सारे फैमिलीज़ में रन होती हैं और इसका रीज़न उस समय लोग खोजने की कोशिश कर रहे थे क्यों होता है, because Jin families में ये डिजीज़ होती है उन उनमें रन होती है तो नेक्स्ट जनरेशन में they will get the disease earlier और डिजीज़ और सिवियर हो जाता है और ये पता नहीं चलता और लेटेंट होता है। तो अगर जेनेटिक बेसिस अगर पता चले तो कुछ पहले से one can take a decision when one knows that it runs in the family. इस तरह से डॉक्टर ब्रह्मचारी ने एक बड़ी प्रोजेक्ट एम्स के साथ शुरू की थी on area of neurodegenerative disorder, और वहाँ से मैंने अपनी जीनोमिक्स की जर्नी शुरू की। तो वो करते करते हमें पता चला कि इंडिया में बहुत तरह की ऐसे जेनेटिक डिजीजेज हैं which are there in the families, in in communities, and we could actually discover lot of things related to कुछ एक कम्युनिटीज़ में कुछ एक डिजीजेज एक ही तरह से होती हैं तो उनको स्क्रीन किस तरह से किया जाए।
जैसे सिकल सेल एनीमिया आमतौर पर बोला जाता है कि ट्राइबल्स में होता है ये तो।
हाँ, सिकल सेल एनीमिया, हाँ हाँ, वो उसी तरह से ये स्पाइनोसेरिबेलर एटैक्सिया ये एक स्पेक्ट्रम ऑफ डिजीज़ था, पर उसको धीरे धीरे हमने डॉक्टर्स के साथ काम करके पता करने की को, को, कोशिश की कि कितने तरह की एटैक्सिया, कितनी तरह की म्यूटेशंस होती हैं और वो कोई कोई फैमिली में क्यों होती है। और
मतलब इस एक खोज के लिए जो बहुत पाथ ब्रेकिंग खोज मानी गई, इस खोज के लिए आपको फिर ये पुरस्कार मिला?
इसको नहीं, तो ये जब हमें पता चला तो फिर एक और हमने प्रोजेक्ट डॉक्टर ब्रह्मचारी ने ही कंसीव किया, उसको कहते हैं इंडियन जीनोम वेरिएशन प्रोजेक्ट, जो कि हमने ऐसे सोचा कि अगर हमारे पास इंडिया की मैप हो, जेनेटिक मैप हो, तो क्या हम उस मैप से, वो बेसलाइन मैप से हम ये पता कर सकते हैं कि कौन से पॉपुलेशंस हमारे कंट्री में एक जैसे हैं। तो अगर कोई डिजीज़ कोई एक पॉपुलेशन में होती है तो बहुत सारे जो रिलेटेड पॉपुलेशन है, हो सकता है कि उनमें ज़्यादा पॉसिबिलिटी होंगी उस तरह की डिजीज़ होने की, क्योंकि हमारी कंट्री में इतनी विविध लिंग्विस्टिक लीनिएजेस हैं। हमारे कोई इंडो यूरोपियन लैंग्वेज बोलते हैं, कोई द्रविडियन बोलते हैं, कोई ऑस्ट्रेशियाटिक बोलते हैं, कोई टिबेटो बर्मन बोलते हैं, और सब अलग अलग रीजन्स में रहते हैं, अलग अलग एथनिक ग्रुप्स होते हैं। तो अगर हम बोलें कि इंडिया, अगर इंडिया का जीनोम किसको बोलें, कोई रिप्रेजेंटेटिव है क्या, तो हमें पहले पता करना होगा कि क्या इंडिया को रिप्रेजेंट करता है at the genetic level. So this was a very big project, it was called as the Indian genome variation consortia project. करीब 200 लोग सी एस I R के सबने एक साथ मिलके काम किया और मैं उस समय उसकी कन्वीनर थी उस प्रोजेक्ट की।
जुड़े थे इसके साथ।
तो बहुत इंटेंसली मैं उसमें इन्वॉल्व थी पता करने के लिए। और हमारी खोज 2007 में पहली बार पब्लिश हुआ कि हमने ये दिखाया कि इंडियन पॉपुलेशंस कुछ रेफरेंस पॉपुलेशंस हैं जिससे बहुत सारे इंडियन पॉपुलेशंस बन सकते हैं।
जी, यानी एक बहुत बड़ी पाथ ब्रेकिंग खोज रही जो आप लोगों ने एक मैपिंग की गई, वो मैपिंग तैयार हुई।
एक एक मैप तैयार किया। हाँ, तो जब वो मैप तैयार किया तो बाहर के लोगों ने भी हमें एक्नॉलेज किया, तो हम एक और प्रोजेक्ट के पार्ट हो गए, इसको पैन एशिया कंसोर्शिया बोलते थे, जहाँ पे एशियन कंट्रीज।
मैं यहाँ पे आपको रोकना चाहूँगी, ये आपको जो मैंने पूछा कि भटनागर पुरस्कार किस लिए है, तो ये क्या पैन एशिया के बाद आपको पुरस्कार मिला था?
हाँ, 2010 में मुझे भटनागर अवार्ड मिला।
हाँ, 2010 में है, तो ये पैन एशिया के बाद मिला।
पैन एशिया के प्रोजेक्ट में भी फिर हमने पार्टिसिपेट किया और हमने ये दिखाया कि हम इंडिया को, हमारी पॉपुलेशन इंडिया में किन किन से कैसे रिलेटेड है।
हाँ,
और वो एक बहुत महत्वपूर्ण पब्लिकेशन थी जिसमें कि 10 कंट्रीज़ एक साथ पार्टिसिपेट किए थे और इंडिया से डॉक्टर ब्रह्मचारी के ही क्या कहते हैं सुपरविजन में मैंने ये प्रोजेक्ट लीड किया था।
क्या बात। आपने आयुर्जीनोमिक्स की बात की, आयुर्जीनोमिक्स की शुरुआत ही डॉक्टर मुखर्जी और इनके मेंटोर के जरिए हुई है और इसलिए ये आयुर्वेद को जीनोमिक्स से जोड़ा जोड़ा जाना ये बहुत महत्वपूर्ण रहा है। लेकिन किन मायनों में और क्या है आयुर्जीनोमिक्स, करेंगे बात डॉक्टर मुखर्जी से, लेकिन फिलहाल यहाँ वक्त एक ब्रेक का।
Tejasvini.
पक्की होगी बुनियादें तो हंसे हिंदुस्तान होगा।
पहल करो शुरुआत करो, करो तो पक्की बात करो, पहल करो शुरुआत करो, करो तो पक्की।
वंडर सीमेंट, एक परफेक्ट शुरुआत।
बच्चे माता पिता के जीवन की सबसे बड़ी खुशी होते हैं और सबसे अधिक चिंता का कारण भी। हमेशा यही डर लगा रहता है कि ये ठीक तो है, ये सेफ तो है। बच्चों के साथ जघन्य यौन हिंसा की घटनाएं हमारे कॉन्शियस को झकझोर कर रख देती हैं। ये एक ऐसा क्रूर अपराध है जो बच्चों से उनका बचपन छीन लेता है। ऐसे अपराधों को रोकने के लिए सरकार ने कठोर कानून बनाया है, protection of children from sexual offence act. लेकिन केवल कानून काफी नहीं। आइए हम सब मिलकर अपने आसपास हो रहे बाल यौन हिंसा को पहचानें, सतर्क रहें और उसके खिलाफ आवाज उठाएं। ऐसी हर घटना को पुलिस या चाइल्ड लाइन 1098 पर रिपोर्ट करें। बच्चों की सुरक्षा हम सबकी जिम्मेदारी है।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं कार्यक्रम Tejasvini, जिसमें आज हमारे साथ हैं डॉक्टर Mitali Mukerji, जिनको शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार मिल चुका है और सीएसआईआर की पहली ऐसी महिला साइंटिस्ट हैं जिनको ये पुरस्कार मिला है। डॉक्टर मुखर्जी, आपसे बात हो रही थी आयुर्जीनोमिक्स को लेकर। ये एक ऐसी फील्ड ऑफ स्टडी है जो पहली बार किसी ने सोचा है। आप और आपकी टीम ने मिलकर आयुर्वेद को जीनोमिक्स से, यानी प्राचीन पद्धति को आधुनिक मेडिसिन से कहीं ना कहीं जोड़ने की कोशिश की है। क्या है ये, इसको कैसे समझा जा सकता है?
ऐसा है कि जब हम शुरू कर रहे थे तो मॉडर्न वाले भी पर्सनलाइज मेडिसिन की तरफ जा रहे हैं, जहाँ पे ऐसा सोचा जा रहा है कि हर इंडिविजुअल को एक कस्टमाइज तरीके से अगर हम दवाई दें तो वो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगा। उसी वजह से जीनोम सीक्वेंसिंग भी हुआ था कि ये पता चल जाए कि अगर किसका जीनोम किस तरह का है तो उसी तरह से उसको क्या दवाई दी जा सकती है। तो उसी समय हमारे वही मेंटोर डॉक्टर ब्रह्मचारी ने कहीं ये कोई मीटिंग में सुनी थी कि आयुर्वेदा में प्रकृति कुछ होता है, तो फिर उन्होंने हमसे आके पूछा कि इन, इसके बारे में पता करो। तो फिर हमने जब ढूंढना शुरू किया तो हमें ये पता चला कि प्रकृति भी वही वही बोल रहा है, मतलब और उसी तरह से आयुर्वेदा के डॉक्टर्स प्रैक्टिस करते हैं जिस तरह से मॉडर्न वाले अचीव करना चाहते हैं। तो हमने सोचा कि क्या हम इन दोनों साइंसेस को इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो उसके लिए फिर डॉक्टर भावना प्राशर, जिनके साथ मैं पिछले उन्नीस साल से काम कर रही हूँ, she is an M D in Ayurveda. तो लकीली हमें वो हमारी उनसे मुलाकात हुई। एक वो भी सी एस आर के एक इंस्टीट्यूट में टी के डी एल एक इनिशिएटिव था, ट्रेडिशनल नॉलेज डिजिटल लाइब्रेरी, वहाँ पे काम करती थी। फिर हमने उनसे बात की और फिर पता चला कि बहुत ही एक सिस्टमैटिक तरीका है आयुर्वेदा में, जहाँ पे लोगों को प्रकृति के बेसिस में क्लासिफाई करते हैं और उस प्रकृति के बेसिस पे ही उनको कस्टमाइज तरीके से दवाई दी जाती है, उनको प्रेडिक्ट किया जाता है कि किनको वात पित्त और कफ।
जी, जैसे वात, पित्त और कफ की अलग-अलग कैटेगरीज है, उसके हिसाब से दवाई।
हाँ हाँ
लेकिन एक बात बताइए कि आमतौर पे देखा जाता है कि ये जो प्राचीन पद्धतियां होती है, इनको लेकर जो आधुनिक वैज्ञानिक हैं उनके मन में बड़ी आशंका होती है कि हाँ, तो ऐसे में आपने जब रुख किया इसका तो आपको भी काफी सवालों के जवाब देने पड़े होंगे।
हाँ, बहुत होती है। हाँ हाँ हाँ। हाँ, अ, बहुत ज़्यादा, अ, क्योंकि अ, सबको लगता था कि मैं इन्हें जीनोमिक साइंस किया है और मैं अ, ऐसे साइंस में जिन जिसके बारे में हमें पता नहीं है उसमें कैसे जंप कर लिया, because ये एक अ, तरीके का काफ़ी रिस्की था, राइट।
आपको अपने आप को साबित करने कभी कहीं ना कहीं ऐसी कभी ऐसा दबाव रहा कि I have to prove myself, मुझे साबित करना है?
मेरे ऐसा ना मेरे को इतना ये नहीं लगा क्योंकि मुझे ये सब्जेक्ट इतना अच्छा लगने लगा कि मेरे को उतना मैटर नहीं करता था।
कौन क्या बोल रहा है उसकी चिंता नहीं थी।
कौन क्या बोल रहा है उसकी उतनी चिंता नहीं होती थी, because this subject itself was very exciting for me. And then हमने पहली बार uh, जब डिस्कवर uh, किया कि आयुर्वेदा में जैसे प्रकृति बोलते तो हम लोग ने मेथड डेवलप किया जहाँ पे कि हम uh, लोगों को प्रकृति के बेसिस पे क्लासीफाई कर सके। ये डॉक्टर भावना का ही सबसे सेमिनल कंट्रीब्यूशन था, जो कि हमने रशिया में जाके भी लोगों को किया, क्योंकि हमारी पहली प्रोजेक्ट हमको जो फंड हुई थी वो इंडो रशियन की तरीके से हुई थी, because Russia के लोगों को भी इस इसके बारे में जानने में बहुत चाहत थी।
अच्छा।
तो हमारी पहली फंड उस तरह से आई कि हम इंडिया में भी प्रकृति करेंगे, रशिया में भी प्रकृति करेंगे, फिर देखेंगे कि अगर प्रकृति का मॉलिक्यूलर बेसिस क्या है।
यानी कि बेसिकली जो आयुर्वेद जिस तथ्य पर देता है इलाज, अब आप उसको आधुनिक मेडिसिन में उसको एक तरीके से वैलिडेट करने की कोशिश करते हैं।
हाँ, हाँ।
लेकिन ये बताइए डॉक्टर मुखर्जी कि जब हम बात करते हैं महिला और ऐसे वैज्ञानिक स्तर पर और इतने ऊंचे स्तर की वैज्ञानिक बन गई हैं, कभी आपको अपनी इस जर्नी में एक महिला होने के नाते क्या कुछ खास चुनौतियों का सामना करना पड़ा? क्योंकि विज्ञान के क्षेत्र में आमतौर पर ज्यादा महिलाएं नजर नहीं आती।
Actually I have been very fortunate. मेरे जो मेंटर्स थे उन्होंने कभी ऐसे हमें फीलिंग ही नहीं दी कि because I am a woman I I should not take up major responsibilities. तो जब इंडियन जीनोम वेरिएशन प्रोजेक्ट शुरू हुआ था, जब हम कन, मैं कन्वीनर बनी थी, I I would have been one of the younger scientist, but उनका uh, ये कहना था कि अगर किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हो तो उसको ओनरशिप भी फीलिंग होनी चाहिए, तभी वो रिस्पॉन्सिबली काम करेगा।
जी,
और हमारी इंस्टीट्यूट एक बहुत ही यूनिक इंस्टीट्यूट है जहाँ पे महिलाओं की नंबर्स भी बहुत ज़्यादा हैं और महिलाओं का वॉइस भी बहुत ज़्यादा है।
क्या बात है।
So for majority of my career I have never actually felt that because I am a woman I uh, could not uh, put my voice across, and I have been उस उस हिसाब से I have been quite fortunate.
अच्छा।
अब जब बाहर देखती हूँ तो यस, इतनी सारी टॉप पोजीशंस में वुमेन होती नहीं है, तो बहुत सारी डिसीशंस जब लेते हैं स्पेशली महिलाओं के लिए, तो because main लेते हैं तो maybe they are not so gender sensitive, मेरा ये कहना है। और जहाँ पे भी कोई पॉइंट मेक करना होता है, मैं uh, कोशिश करती हूँ कि वहाँ पे मैं अपना पॉइंट रख सकूँ।
रख सकूँ और स्वीकार करवा सके दूसरों से भी।
हाँ।
लेकिन एक बात बताइए डॉक्टर मुखर्जी कि जब आपने डॉक्टर और इंजीनियरिंग का रुख किया, लेकिन बाद में आप वैज्ञानिक बनने का आपको मौका मिला, आपके माता पिता का क्या रिएक्शन था?
So my parents that way have been quite supportive. पहले उनको लगता था कि सबकी तरह ही डॉक्टर और इंजीनियर होना चाहिए, और छोटे शहर में if you are a girl and then you are not settling in life, they become very concerned, right? But they have been very supportive because मैंने जब मूव किया आईआरआई में, so that was the first time I move to a hostel. Then IISc में जब गई तो that was also my decision. So they have been very supportive.
तो अपने आप देखा जाए तो आपने अपने करियर में एक अलग पाथ चुना अपने लिए, अपने हिसाब से आप आगे चली, लेकिन व्यक्तिगत ज़िंदगी में भी आपने एक अलग पाथ चुना, आपने शादी नहीं की और अपना पूरा जीवन विज्ञान को एक तरीके से समर्पित कर दिया। इसको लेकर कभी उन्होंने शिकायत भी की क्या?
पहले पीयर प्रेशर तो होता ही है फैमिलीज़ में, बट uh, uh, शायद उनको भी समझ आ गया कि मैं इसको एंजॉय करके करती हूँ, एज अ बर्डन नहीं लेती हूँ। और uh, मुझे ऐसा लगता है कि शादी तभी करनी चाहिए जब आपको लगता है कि आपको शादी करनी है, करने के लिए नहीं करनी चाहिए, राइट? मतलब everybody has a should have a right to choose what they want to do, and I uh, made a decision that uh, I am better off this way, and I think uh, uh, वो वो मेरे साथ ही रहते, मेरे पेरेंट्स मेरे साथ ही रहते, and they have enjoyed, I guess, my journey so far, and they have been very supportive.
And your achievements also.
<laughs> Yeah, so when uh, when I've got the achievements of uh, the most important thing is the parents. I think uh, I'm, I've convinced them that even if I made this decision, this was not a wrong decision.
And you have a mission in life actually, so they shouldn't have any problem. I'm sure आपकी उपलब्धियों पर सबसे ज़्यादा वही गर्व करते होंगे आज के दिन। लेकिन डॉक्टर मुखर्जी, जब हम बात करते हैं विज्ञान की, क्या आपको लगता है कि आजकल विज्ञान में भी महिलाएं भी सशक्त रूप में सामने आ रही हैं, या जो आजकल लड़कियां जो हैं जो विज्ञान कम लेती हैं, मैथ्स और साइंस ये दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसको जिससे सब आम व्यक्तियों को डर लगता है, <laughs> लेकिन आपको लगता है कि सिनेरियो बदल रहा है, लड़कियाँ भी अब इस फील्ड में आगे आ रही हैं?
Hmm. सिनेरियो बदल रहा है। मास्टर्स तक हमें बहुत लड़कियां दिखती हैं, फिर पीएचडी के टाइम तक उनका थोड़ा नंबर कम होता जाता है, और फिर जैसे ही करियर की ऑप्शंस आने लगती हैं। तो एक्चुअली क्या है कि हमारा फ्रेमवर्क ऐसा है, मतलब साइंस ऐसी ऐसा करियर है जिसमें बहुत टाइम देने की भी ज़रूरत होती है और हम लोगों के कंट्री में इंसेंटिव फ्रेमवर्क कुछ इस तरह से बना हुआ है कि विमेन, बट बट मैं वो भी नहीं कहूँगी because आज के दिन में विमेन के लिए बहुत अपॉर्चुनिटीज़ भी आ गई हैं। जो फंडिंग एजेंसीज हैं, डीबीटी, डीएसटी, वो बहुत सारी ऐसी उन लोगों ने वो रोल आउट किए हैं जिसमें कि even a women after a break can join and do a lot of work. So so हाँ, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि girls should not feel burdened with what they want to do.
बस हिम्मत दिखानी है, रुचि दिखानी ज़रूरी है लड़कियों के लिए।
They should enjoy what they are doing, then things become effortless.
What they're doing, right. Uh, आप आज के दौर में इस वक्त आज बहुतों को प्रेरणा दे रही होंगी आप, लेकिन आप किससे प्रेरित हुई हैं अपनी ज़िंदगी में?
अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग लोगों से प्रेरित हुए। मतलब अगर आप साइंस की बात कहें तो हमारे बहुत आ, सबसे मेजर रोल तो I would say doctor Srinivasan, doctor Brahmachari and doctor Mahadevan जो मेरे पीएचडी गाइड थे, उनसे हुई हूँ।
जी।
बट उनके अलावा भी हमारे बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स मुझे जर्नी में मिले जिन्होंने साइंस की इंटरेस्ट को बढ़ाए रखा है। And also many uh, many friends and many relatives from whom I draw inspiration for different things. So it is not that uh, you need to uh, have one particular mentor for one. You can learn from many pe- people.
Many people.
Even I learn from my students. Uh, मेरे बहुत सारे PhD students uh, journey में रहे because they are the people who build us, right?
<laughs>
So from everybody.
आप आज अपने मेंटर्स की बात करें, कल वो आपके अपने मेंटर्स के तौर पर बात करेंगे।
हो सकता है <laughs> अगर मैंने कोई डिफरेंस किया है तो फिर uh,
<laughs> लेकिन जैसे ज़रूर बात होगी। आमतौर पर जब भी हम वैज्ञानिकों से या ऐसे शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों की बात करते हैं, शख्सियतों से बात करते हैं, तो ये सवाल जहन में ज़रूर आता है कि आप पढ़ते ही रहते हैं या फिर खाली वक्त भी अपने लिए भी कुछ और वक्त निकालते हैं और कुछ और भी करते हैं?
कुछ और भी करते हैं। हाँ, मैं फोटोग्राफी करती हूँ।
अच्छा।
I I meaning it's like a, a hobby, but it's like a semi-professional kind of meaning. Not that I uh, I make albums or I uh, do a lot of photography. That's one of my major uh, interests. So if I get an opportunity to be out of the lab, then I take my camera and just uh,
Go to photograph nature या प्रकृति को या
nature, people, uh, candid. So not and मतलब social functions वगैरह मुझे नहीं कवर करना अच्छा लगता, but just uh, interest.
अपने आप अकेले में ये फोटोग्राफी करके आपको अच्छा लगता है? हाँ?
अकेले में भी करती हूँ मैं, लोगों की भी खींचती हूँ। uh, कोई भी इवेंट्स होता है तो मुझे uh, मेरे कलीग्स बोलते हैं कवर करने के लिए, तो I do that, but that I do as a hobby.
<laughs>
I make some uh, books, photo books and things like that. So that's just as a hobby.
चलते चलते आखिर में क्या कहना चाहेंगे आप तमाम उन लोगों को जो विज्ञान को डर की नज़र से देखते हैं या फिर विज्ञान में करियर बनाना चाहते हैं?
मैं, uh, I would say that इसमें टीचर्स का बहुत इम्पोर्टेंट रोल है, मोर देन द चिल्ड्रन। आज के दिन में हम बच्चों को बहुत बॉक्स वे में ग्रो करना चाहते हैं और सब बच्चे एक दूसरे की तरह ही दिखना चाहते हैं, बट uh, अगर बहुत ही अर्ली एक्सपोजर नेचर और नेचर इज़ साइंटिफिक और साइंस को अलग तरीके से विच इज़ फन उससे uh, जोड़े एंड नॉट एज अ की subject, then uh, I think lots of people will uh, start coming to science.
सब्जेक्ट।
And I am now doing this uh, as an effort. I have lots of summer time. I have school children coming with, uh, to me in my lab, and I try to evoke an interest in science beyond their curriculum. And I find it very interesting for myself also. I learn a lot of things about their curiosity, and I also learn as a teacher we need to Uh, we need to be more responsible in how we, uh, teach.
बहुत प्यारा संदेश दिया है आपने, क्योंकि अगर बच्चों को रुचिकर ढंग से विज्ञान पढ़ाई जाए तो वो ज़िंदगी भर विज्ञान से प्रेम करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुखर्जी हमारे साथ बात करने के लिए और ढेरों शुभकामनाएं आपको तमाम उन प्रोजेक्ट्स के लिए जो अब आगे करने वाले हैं। तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर मुखर्जी और आज की Tejasvini में फिलहाल इतना ही। अगले हफ्ते फिर होंगे हाजिर एक और Tejasvini के साथ। नमस्कार।